आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई भी एम आई या फिर Redmi का फ़ोन और अगर आप अपने फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशन की परमिशंस को ऑन या फिर ऑफ़ करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स के नाम से। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपको मिल जाएगा App Management के नाम से। ऊपर आप सर्च कर सकते हैं ऐप्स डालकर। इस तरह से सर्च करने के बाद आप इस पर टच करके इस पेज पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये ऑप्शन आ जाएंगे, मैनेज ऐप्स का एक ऑप्शन आ जाएगा। मैनेज ऐप्स पर आपको टच करना है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है और आपके फ़ोन की सभी एप्लीकेशंस आ जाएंगी। तो आप जिस भी एप्लीकेशन की परमिशंस को ऑन या फिर ऑफ़ करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम व्हाट्सएप पर टच कर देते हैं। यहाँ पर आपको उस एप्लीकेशन पर टच कर देना है इस तरह से, और नीचे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आ जाएगा App Permissions, इस पर आपको टच करना है और यहाँ पर सभी परमिशंस आ जाएंगी। आप इस तरह से टच करके परमिशंस को इनेबल या फिर इस तरह से टच करके डिसेबल कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।